तो दोस्तों बात करने वाले हैं कि कैसे स्टॉक मार्केट के अंदर पाँच सौ रुपये लगाकर करोड़पति बना जा सकता है। देखिए, करोड़पति शब्द सुनने में बहुत ही आश्चर्यजनक लगता है, लेकिन अगर अब से ठीक 20 साल पहले हम ये सारी चीज़ें सोचेंगे तो हम लोगों को लगता था कि हाँ, एक करोड़ रुपया जोड़ने के लिए काफ़ी बड़ा अमाउंट हम लोग को चाहिएगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाकर एक करोड़ रुपया इकट्ठा होगा। तब तो हमें यह भी लगता था कि एक लाख रुपया जोड़ने के लिए भी काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी, तब जाकर एक लाख रुपया जुड़ने वाला है। लेकिन आज सभी के पास में अमूमन एक लाख रुपया तो होता ही है। इसी तरीके से अगर आपसे ठीक तीस साल के बाद में या फिर बीस साल के बाद में देखें तो ये सारी चीज़ें आम हो जाएंगी और हर दूसरा आदमी या फिर ये कहें कि हर व्यक्ति आपको करोड़पति मिल सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि कैसे पाँच सौ रुपये लगाकर स्टॉक मार्केट के अंदर करोड़पति बना जा सकता है। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाली है, मिस मत करना। अगर वीडियो आपने मिस की तो हो सकता है कि कुछ कॉन्सेप्ट आपसे छूट जाए, फिर आपको ये मेथड समझ में ना आए कि किस तरीके से एक बड़ी वेल्थ केवल पाँच सौ रुपये लगाकर जनरेट की जा सकती है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें हैं वो बता देता हूं, क्योंकि बेसिक क्लियर होना ज़रूरी है। दोस्तों नॉर्मल सी बात है, आपसे अगर ठीक बीस साल पहले की बात करते हैं तो हमारी जो एवरेज सैलरी हुआ करती थी, लगभग ये मानकर चल सकते हैं कि सात से आठ हज़ार, दस हज़ार या फिर मैक्सिमम कहें पंद्रह हज़ार या फिर बीस हज़ार। तो जो अच्छी सैलरी ले, लेते थे बीस हज़ार पच्चीस हज़ार तक मानकर चल सकते हैं। और एक एवरेज सैलरी देखें तो सात आठ हज़ार के आसपास आप मानकर चल सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ सन दो हज़ार की। तो उस वक्त से लेकर अब तक काफ़ी चेंज देखने को मिला है और अब काफ़ी सारे लोग लगभग एक लाख रुपया, दो लाख रुपया या फिर इससे ज़्यादा भी अर्न कर रहे हैं। तो दोस्तों हम इस कॉन्सेप्ट में नहीं जाएंगे, हम ये मानकर चलते हैं कि आज की डेट में एक रिटेल निवेशक लगभग बीस हज़ार रुपये की अर्निंग कर रहा है। तो कहीं भी नौकरी कर रहा है तो बीस हज़ार रुपये तो कमा ही रहा होगा। तो दोस्तों बीस हज़ार रुपये में से पाँच सौ रुपये निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। तो पाँच सौ रुपये तो हम यूं ही खर्च भी कर देते हैं। तो पाँच सौ रुपये अगर आप निकाल सकते हैं तो दोस्तों पाँच सौ रुपये लगाकर स्टॉक मार्केट के अंदर एक बड़ी वेल्थ अब जनरेट होने वाली है। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपको निफ्टी फिफ्टी के बारे में समझना पड़ेगा। तो निफ्टी फिफ्टी है क्या? तो निफ्टी फिफ्टी टॉप फिफ्टी कंपनियों का एक ग्रुप है। तो फिफ्टी कंपनियां हैं, टॉप फिफ्टी कंपनी हैं। अब ये टॉप कैसे हैं? तो दोस्तों टॉप इस तरीके से हैं कि ये सारी ही कंपनियां, इन कंपनियों का बिजनेस बहुत ही शानदार है। कुछ बैंक हैं तो उन बैंकों के परफॉर्मेंस की अगर आप बात करेंगे, लगातार अच्छा प्रदर्शन वो बैंक कर रहे हैं। कुछ नॉर्मल कंपनियां हैं तो उन कंपनियों का बिजनेस लगातार बढ़ रहा है। तो दोस्तों आपने अमूमन देखा होगा कि इन सारी ही कंपनियों का जो चार्ट पैटर्न है वो लगातार ऊपर की तरफ ही जा रहा है। नॉर्मल सी बात है, अब अगर चार्ट पैटर्न लगातार ऊपर की तरफ जाएगा तो फिर आपको निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स के अंदर भी यही सेम चाल देखने को मिलेगी।
और जो कि आपको देखने को मिल भी रही है। अगर आप खाली सन 2000 से लेकर अब तक का कंपैरिजन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि निफ्टी फिफ्टी का चार्ट लगातार ऊपर गया है और आगे भी आपको ये चार्ट और भी ऊपर के लेवल दिखाता हुआ नजर आ सकता है। हो सकता है अब से ठीक 20 साल के बाद में या फिर 30 साल के बाद में निफ्टी फिफ्टी आपको तीस हज़ार या फिर इससे और ऊपर देखने को मिले। अब बढ़ते हैं दोस्तों अपने मेन कॉन्सेप्ट के ऊपर, बात करेंगे NIFTY BEES के बारे में। तो ये NIFTY BEES है क्या? तो दोस्तों NIFTY BEES एक इंडेक्स फंड है और इंडेक्स फंड के जरिए हम पैसा लगाकर करोड़ों रुपया कमा सकते हैं। करोड़ों भी नहीं कमा पाए तो दोस्तों एक बड़ी वेल्थ यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। आपको पता है दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के अंदर फिफ्टी शेयर्स होते हैं और जो भी परफॉर्मेंस आपको, जो भी चाल उन फिफ्टी शेयर्स के अंदर आपको देखने को मिलती है, वही चाल आपको निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स के अंदर देखने को मिलती है। सेम वही ये निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स फंड है, तो जो चाल आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर देखने को मिलेगी सेम वही चाल आपको NIFTY BEES के अंदर देखने को मिलेगी। और कमाल की बात तो दोस्तों ये है कि अगर कोई कंपनी अच्छी परफॉर्म नहीं करती है तो उसे निफ्टी फिफ्टी से बाहर कर दिया जाता है और जो अच्छी कंपनी है वो इसके अंदर एंट्री लेती है। तो अमूमन क्या है कि लॉन्ग टर्म में ये जो चार्ट पैटर्न है ये हम लोगों को ऊपर की तरफ ही मूव करता हुआ दिखाई देने वाला है। तो दोस्तों आज की डेट में बीस हज़ार रुपया कमाना कोई बड़ी बात नहीं है, मतलब बीस हज़ार रुपये तो सभी कमाते हैं, सभी की सैलरी लगभग बीस हज़ार रुपये के आसपास होती है। अब इन बीस हज़ार में से पाँच सौ रुपये के हमारे खर्चे ऐसे भी होते होंगे जो हम उम्मीद भी नहीं कर रहे थे कि ये पाँच सौ रुपये हमारे यूँ ही खर्च हो जाते हैं। तो दोस्तों हम लोग को करना क्या है, हम लोग को हर महीने पाँच सौ रुपये की सेविंग करनी है। तो देखिए काफ़ी सारे जो नए नए इन्वेस्टर्स हैं अभी बाज़ार के अंदर आए हैं, पैसा उनके पास में कम है, तो उनके लिए तो बहुत ही ये वैल्यूबल होने वाला है। तो पाँच सौ रुपये हमने हर महीने बचाए और हमें करना सिर्फ इतना सही है कि हमें NIFTY BEES खरीदनी है। तो दोस्तों NIFTY BEES मानकर चलते हैं कि एक सौ सत्तर के आसपास इस समय चल रहा है और अगर आप तीन NIFTY BEES खरीदेंगे तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा लगभग पाँच सौ दस रुपये के आसपास। तो देखिए हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर ये वैल्यू आपको बढ़े तो कम NIFTY BEES खरीदे जाएँ, ये भी हो सकता है कि इसकी वैल्यू थोड़ी बहुत गिरे तो आप इतने ही बराबर यहाँ पे खरीद कर चल सकते हैं। तो दोस्तों पाँच सौ रुपये हमें बराबर इसके अंदर खरीदने हैं। अब इसका हम लोग को क्या बेनिफिट होगा? तो बेनिफिट इसके हम लोग को कई सारे होने वाले हैं, जैसे कि अगर हम MUTUAL FUNDS के अंदर पैसा लगाते हैं तो दोस्तों वहाँ पर हमारा अगर कोई फिक्स डेट है उसको जो है अमाउंट हमारे जो सेविंग अकाउंट है वहाँ से कट जाता है, तो उसके अंदर तो हम कोई फेरबदल नहीं कर सकते। मानकर चलते हैं कि एक तारीख को पैसा कटना है तो एक तारीख को वहाँ से वो कट ही जाना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या बेनिफिट हम लोग को मिलने वाला है कि अगर आज बाज़ार गिर रहा है तो दोस्तों हम लोग के लिए एक अपॉर्चुनिटी होगी कि गिरते हुए बाज़ार के अंदर हम इसमें खरीदारी भी कर सकते हैं। अभी आपने देखा कि निफ्टी फिफ्टी गिरता हुआ दिखाई दिया था तो काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे मौका भी मिल रहा है। इससे पहले अगर NIFTY BEES की बात करते हैं तो NIFTY BEES के अंदर जो हाई बना था वो लगभग दो सौ तेईस का था, तो दो सौ तेईस तक ये चला गया था और अभी आपको एक सौ चौहत्तर के आसपास दिखाई दे रहा है। ये भी डेफिनेटली गारंटी है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर ये दो सौ तेईस या फिर इससे और ऊपर के लेवल आपको दिखाएगा। साथ ही मैं दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि MUTUAL FUNDS के अंदर जब हम पैसा लगाते हैं तो MUTUAL FUNDS के अंदर हम लोग को एक फिक्स रिटर्न देखने को मिलता है, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, लेकिन यहाँ पर कोई फिक्स नहीं है। हो सकता है इसके अंदर हम लोग को डबल हो जाए या फिर हो सकता है इससे ज़्यादा रिटर्न हमें यहाँ पे देखने को मिले। तो दोस्तों पाँच सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट है, हर महीने हम करते हैं तो बारह महीने के अंदर जो हमारा इन्वेस्टमेंट बैठता है वो है छः हज़ार रुपये का। अब छः हज़ार रुपये का हमारा एक साल का इन्वेस्टमेंट हो गया, पाँच साल तक हमें इसे रेगुलर करना है तो पाँच साल के अंदर हमारा जो इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बैठेगा वो है तीस हज़ार रुपये का। तो दोस्तों अगर आप NIFTY BEES या फिर निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हर पाँच साल के अंदर ये हमारा पैसा दुगना कर रही है। तो पाँच साल के अंदर ये हमारा पैसा दुगना कर रही है, तो हमारा होगा क्या कि हमारा जो टोटल इन्वेस्टमेंट था वो तीस हज़ार रुपये का था। अब तीस हज़ार का मतलब डबल। काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि हमने तो पैसा टुकड़ों में लगाया था, लेकिन पाँच साल के अंदर हमारा पैसा डबल कैसे हो सकता है। तो दोस्तों इसका भी मैं आपको सोल्यूशन बताना चाहूँगा कि जो पैसा हम टुकड़ों में लगाते हैं और जो पैसा हम लमसम जमा करते हैं, तो लमसम जमा करने पर हम लोग को एक फ़िक्स प्राइस यहाँ पे देखने को मिलता है, एक फ़िक्स रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है कि मानकर चलते हैं कि यहाँ से ये दुगना होने वाला है, तो हमने यहाँ पे दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करके छोड़ दिया, तो अगले पाँच सालों के अंदर ये लगभग हमारे यहाँ से बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बन जाएगा। लेकिन जब हम टुकड़ों के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इसमें क्या होता है कि बाज़ार हमेशा एक जैसा तो आपको नहीं देखने को मिलेगा, बाज़ार के अंदर आपको गिरावट भी देखने को मिलती है, बाज़ार के अंदर बढ़त भी देखने को मिलती है। तो उससे क्या होता है कि कई बार काफ़ी नीचे की वैल्यू भी हम लोग को देखने को मिलती है। मानकर चलते हैं कि इन फ्यूचर ये आपको लगभग 150 के आसपास देखने को मिलता है, तो आप तो बराबर खरीदारी कर रहे हैं। और अच्छी बात यह है कि दोस्तों बाज़ार के अंदर जो क्रैश होते हैं, काफ़ी सारे लोग क्या काम करते हैं कि अभी पाँच सौ रुपये का रे-, रेगुलर हम लोग यहाँ पे कर रहे थे और जब बाज़ार अच्छा खासा टूट जाता है तो काफ़ी सारे लोग दो हज़ार का भी माल उठा लेते हैं, काफ़ी सारे लोग ज़्यादा भी माल उठा लेते हैं। तो इससे क्या है कि हमारा एक बड़ा अमाउंट यहाँ पे बन जाता है। अब देखिए काफ़ी सारे लोग जो हैं यहाँ पे ये सोच रहे होंगे कि पाँच पाँच सौ रुपये लगाकर हमने पैसा तो जोड़ लिया है, तीस हज़ार रुपये हमारे पास में आ चुके हैं और तीस हज़ार का हमारा लगभग डबल भी हो चुका है। हो सकता है इससे ज़्यादा रिटर्न देखने को मिले या फिर हो सकता है कि थोड़े बहुत आपके रिटर्न कम देखने को मिले। लेकिन हाँ, ये तो है कि जाने अनजाने में हमारे पाँच सौ रुपये एक बड़ा अमाउंट के अंदर कन्वर्ट हो चुके हैं। और दोस्तों जब ये अमाउंट आप स्टॉक मार्केट के अंदर लगाएंगे तो उससे एक बड़ा अमाउंट जनरेट होगा। नॉर्मल सी बात है दोस्तों, स्टॉक मार्केट कभी रुकता नहीं है और जो अच्छी कंपनी है उनके अंदर आपको लगातार ग्रोथ भी देखने को मिली है। तो दोस्तों अगर आपने आज कुछ सोचा है स्टॉक मार्केट के हिसाब से तो पाँच सौ रुपये से एक बड़ी शुरुआत हो सकती है। हो सकता है कि आगे आने वाले दस बीस सालों के अंदर ये पाँच सौ रुपये आपके करोड़ों के अंदर कन्वर्ट हो जाएँ, क्योंकि नॉर्मल सी बात है आज आपके साठ हज़ार रुपये बने हैं, हो सकता है कि कल की डेट में आपको एक लाख बने, हो सकता है कि कल जब आप एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट के अंदर करें, यही पैसा आपका दो लाख के अंदर कन्वर्ट हो।
दो लाख का चार लाख बने। तो कहने का मतलब है कि एक सही रणनीति के साथ में अगर आप काम करते हैं तो एक बड़ी जनरे बड़ी वेल्थ जनरेट होती है, लेकिन उसके लिए कहीं ना कहीं से तो हम लोग को शुरुआत करनी ही पड़ेगी। तो दोस्तों पाँच सौ रुपये का एक वो अमाउंट है जो कि जाने अनजाने में आपने ऐसे ही खर्च कर दिया था अपनी सैलरी में से। तो आप इस पैसे को बचाइएगा और एक ऐसे इंडेक्स के अंदर निवेश कीजिएगा जो कि कम से कम म्यूचुअल फंड से तो बेहतर है, जो कि आपको नॉर्मल सेविंग स्कीम से तो बेहतर है, जो कि नॉर्मल आप अगर FD करते हैं वहाँ से हम लोग को ज़्यादा रिटर्न देखने को मिल रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि इन फ्यूचर एक बड़ा अमाउंट आपका स्टॉक मार्केट के अंदर इसी तरीके से भी बन सकता है। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा, खाली एक ओवरव्यू मैंने आपको दिया कि किस तरीके से कम पैसे लगाकर एक बड़ी वेल्थ यहाँ पे जनरेट की जा सकती है और फिर उस पैसे से किस तरीके से बड़ा अमाउंट कमाया जा सकता है। तो छोटा सा कॉन्सेप्ट है, जो लोग नए हैं स्टॉक मार्केट के अंदर अभी अभी कदम रखा है तो उनके लिए काफ़ी यूजफुल ये वीडियो होने वाली है। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। साथ ही मैं दोस्तों कहना चाहूँगा कि स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ लगातार telegram चैनल पर पब्लिश होती रहती है, तो इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। चैनल पर पहली बार अगर विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ में बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.